संसनी ओप इंडिया स्योरी करने के बाद अपने ठिकाने पर पहुँचकर पलक छपकते ही जिंडा गाये के दरजनों टूकडे कर तुरंथ ही गौ मास को ठिकाने लगा देता था गिरफतार गो हत्यारों की पहचांत नेतिस वर्षिया चांद और वर्षद, वीस वर्षिया अरकम, एक्किस वर्षिया नसीम और फायान, तीस वर्षिया अनस वा तेईस वर्षिया एहमद गुफरान के रूप में हुई है सहद्रा स्पेजल स्टाफ ने गाय की हत्यारों को दबोचने के लिए बहुती एडवांस लेटस्ट टेकनलोजी का इसमाल किया था एडवांस लेटस्ट टेकनलोजी से अपरादियों की मुवमेंट वा एक्टिविटी पर आसानी से नज़र रखी जा सकती है यह एडवांस लेटस्ट टेकनलोजी क्या है फिलाल मैं आपको अभी नहीं बताऊँगा जो की एडवांस लेटस्ट टेकनलोजी का पता चलते ही अपरादियों अलर्ट हो सकते हैं स्थानिय पुलिस ने अपने स्तर पर गाय चोरो को खोजने की हर संभव कोशिश की लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी DCP शाहदरा आर सत्यसुन्दरम का शाहदरा जिले में क्रिमिनलों को क्लियर वकड़ा मेसेज है कि क्राइम छोटा हो या बड़ा क्रिमिनलों को किसी भी कीमत पर बक्षा नहीं जाएगा क्रिमिनल अपने दिमाग से गलत फहमी निकाल दे की अपराद करके वो बच जाएगा क्राइम को अंजाम देने वाले क्रिमिनल के साथ साथ क्राइम में क्रिमिनल की मदद करने वाले किसी को भी बक्षा नहीं जाएगा DCP शाहदरा आर सत्यसुंदरम ने गाय चोरों को दबोचने का काम शाहदरा स्पेशल स्टाफ को सौपा और महेंदर सिंग ACP ओपरेशन की सुपविजन वर इंस्पेक्टर विकास कुमार के नित्रित्व में गाय चोरी की घटना को 15 से 20 दिन हो गए थे ऐसे में चोरों के खिलाफ सुराग जुटाने में शाहदरा स्पेशल स्टाफ को थोड़ी परेशानी का सामना तो करना पड़ा लेकिन टीम ने हिम्मत नहीं हारी टीम ने नए सीरे से जाच करते हुए सबसे पहले वार्दात वाले दिन का क्राइम सीन के आसपास लगे CCTV फुटेज और मोबाइल डैम डाटा को स्कैन किया जिस रूट से गाय चोरों के आने और जाने की आशंका थी जाच टीम ने उस रूट पर पढ़ने वाले सभी कॉनर्स, मल्टीपल टन्स, मकानों, दुकानों, वह स्टॉप और रेड लाइट पर लगे CCTV फुटेजों को खंगाला CCTV फुटेज और मोबाइल डैम डाटा में गाय काटने के तीन मामलों में वांटेड एहमाद गुफरान की लोकेशन क्राइम सीन के पास मिलने से इंस्पेक्टर विकास कुमार को समझने में देरी नहीं लगी कि यह कोई गाय चोरी की आम घटना नहीं है एक आरोपी की पहचान होने पर इंस्पेक्टर विकास कुमार की टीम ने गाय चोरी घटना की वजाए गाय काटकर मास बेचने वाले गैंग के एंगल पर काम करना शुरू कर दिया इंस्पेक्टर विकासकुमार ने गाए हत्यारों के गैंग को दबोचने के लिए मुख्विरों का जाल बिचाने के साथ साथ आरोपियों की अक्टिविटी और मुव्मेंट पर एडवांस लेटरस टेकनोलोजी से नजर रखनी शुरू कर दी इंस्पेक्टर विकास कुमार को मुख्बिरों से पता चला कि 10 वर 11 अप्रेल की दर्मियानी राथ शाहद्रा जिले में काउ स्लोटर गैंग हॉन्डा सिटी कार नंबर डिल 4CNC 1898 से आ सकता है इंस्पेक्टर विकास कुमार आरोपियो को दबोचने का यह मौका किसी भी हाल में हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे इंस्पेक्टर विकास कुमार ने टीम के साथ तुरंथ ही गीता कॉलोनी इलाके में अपना जाल बिछा दिया Special Staff की एक टीम Advanced Latest Technology से आरोपियो की मूवमेंट पर नजर रखे हुए थी टीम को आरोपियो की लोकेशन सीमापुरी में दिखाई दी लेकिन मातर 5 मिनट के बाद आरोपियो की लोकेशन आनंद विहार में थी जोकी अपने आप में संभव नहीं था क्योंकि कार से सीमापुरी से आनंद विहार तक पहुँचने में कम से कम 30-40 मिनट का समय लगता है थोड़ी देर बाद गोह हत्यारों की मूवमेंट गीता कॉलोनी इलाके में आती हुई दिखाई दी इंस्पेक्टर विकास कुमार ने टीम को अलट कर दिया टीम ने हॉन्दा सिटी कार नंबर DL4 CNC 1898 को बहुत तेज गती आते हुए देखा टीम ने कार को रोकने का प्रयास किया लेकिन वे नहीं रुके और फरार हो गए लेकिन टीम ने भी तेज स्पीट के साथ काफी दूर तक कार का पीछा किया आरोपियो को जब लगने लगा कि अब वो बच नहीं सकते है तो उन्होंने गीता कॉलोनी के चाचा नहरू अस्पताल के पास पुस्ता रोड पर अपनी हॉन्दा सिटी कार से स्पेशल स्टाफ शाहद्रा की पुलिस कार को टककर मार दी टककर लगने के बाद भी शाहद्रा स्पेशल स्टाफ ने गाड़ी का संतुलन बनाये रखा और बदमाशों की हॉन्दा सिटी कार के बिलकुल सामने पुलिस गाड़ी को खड़ा कर उनके भागने के रास्ते को रोप दिया टीम ने चारो और से घेर कर आरोपियों पर काबू पाने की कोशिश की आरोपियों में से एक ने देशी पिस्तॉल से पुलिस टीम पर गोली चलाने की कोशिश की लेकिन आरोपी चूप गया एक आरोपी ने स्पेशल स्टाफ शाहदरा के एक एसाई पर चाकू से हमला कर दिया जिससे एसाई के दाहिने हाथ में चोट लग गई बड़ी मशक्कत के बाद टीम ने सभी आरोपितों को काबू कर लिया से हमने तुरंद जो हमारा स्पेसल स्टाफ है इंस्पेक्टर विकास उनकी अंडर में केसी की आपरेशन मोहिंदर सिंग उनकी अंडर में अमने डेप्यूट किया हैं यह टीम ने अपने पुरा एरिया में अपना लगवाया तीम बाकी इसको सुपे सभी इनोने इसपार्ट किया है अलिमानिंग सभी इसको चेज करने लगा चेज करते करते के घिद हमें इसमें काबू करके इसमें पांच लोग तें जो अक्यूजड है इसी चेसिंग में पॉलिस वाला का भी इंजुरी हुआ है बागी पांच लोग को हमने करबतार किया है इसमें अमने गाडी को भी हुमने इसमें कुछ गाई का भी हमें अड़ी हो मिला है इसे में हमने तुरंद मुगदमा दर्च करके इनको आरस करके बागी इन्योसिकीशन अभी चाल हुए है तार गौ हत्यारों की पहचान जिला अम्रोह तहसील हसनपुर्थाना नंगली उत्तर प्रदेश निवासी तलाशी में गौ हत्यारों के पास से गाय का मास्क गाय के मास्क को दुकानों तक ले जाने में इस्तेमाल हॉन्डा सिटी कार नंबर डिल 4CNC 1898 एक देशी पिस्तॉल के साथ एक मिस्ट कार्टिरज लगभग एक फीट लंबे दो चाकू और एक लंबा स्क्रू ड्राइवर बरामद हुआ है पूच्ताच में आरोपियों ने बताया कि पिछले काफी समय से यमुना पार इलाके के थाना आनन विहार, गाजीपूर व मयूर विहार में गोहत्या की वारदातों को अन्जाम देते आ रहे हैं आरोपियों ने आगे बताया कि एक गाय का मास लगभग 20,000 रुपे में बेचते थे दिनांग 10 वग 11 अप्रेल की दर्मियानी रात को उनकी गैंग ने शास्त्री पार्ग, सीलमपूर और गोकलपूरी इलाकों से सड़क पर रहने वाली तीन गायों को उठा कर शामगिरी मंदिर शास्त्री पार्ग के पास उनकी हत्या कर दी आरोपियों के खिलाफ ठाना गीता कॉलोनी में एफायर संख्या 46 बटा 22 धारा 186 बटा 353 बटा 307 एक सो तिर्पन एक 291 एक 439 बटा 34 और 4 बटा 7 आठ बटा 12 डी असीपी अक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया आरोपियों से गोमास खरीबने वालों को दबोचने के लिए लगातार छापेमारी की जा रही है आरोपी चांद और परशद की लंबी क्राइम हिस्ट्री है यह थाना गाजीपुर, कल्यानपुरी वजगतपुरी में चोरी के 9 मामलों में पाया गया है आरोपी नसीम उर्फयान थाना गीता कॉलोनी वो आनंद विहार में गाय काटने के 2 मामलों में वांडेट था आरोपी अनस पुत्र नासिर के खिलाफ थाना गीता कॉलोनी में गोहत्या का पहले से ही एक मामला दर्ज है आरोपी एहमद गुफरान थाना आनंद विहार, गाजीपोर वो मयूर विहार में गोहत्या के तीन मामलों में वांडेट पाया गया है संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है रहे हर पल चौकस और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब, लाइक और शेयर करना न भूले कहीं डर तो कहीं डर कहीं आत्म हत्या तो कहीं हत्या कहीं साजिश तो कहीं रंजिश हर जरुमुका करेंगे पड़ता फाज देखें हर रोज रात साड़े दस बजी संसनी ओफ इंडिया राष्ट्य राज़ानी नई दिल्ली से प्रकाश्चित हिंदी जैनिक समाचार पक्त विजय न्यूज हर रोज आपको कराता है देश विदेश, खेल, कारुबार और आपके आसपास की गटाओं से रूबरू बात्र दो रूपे में विजय न्यूज की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी, कभी भी पस लॉग इन करें